रुपये की कीमत का कम होना चिंता का विषय नहीं, बल्कि चिंता का विषय यह है कि मनुष्यता की कीमत गिर रही है। सफलता मिलना या ना मिलना ये मुकद्दर की बात है, पर उसे पाने की कोशिश न करना ये गलत बात है। अति हर चीज़ की बुरी होती है, चाहे वह धन की हो, सुखों की हो, इच्छाओं की हो या फिर लोभ की। हर चीज़ की अति परिणाम में सिर्फ अंधकार लाती है और ये अंधकार जीवन के लिए कष्टदायी होता है। ईमान को बेच धनवान बनने वाली सोच धन तो दिला देती है, मगर सुख और शांति कभी ना दिला सकती है। रेस में दौड़ रहे घोड़े को तक पता नहीं कि जीत क्या है, वह सिर्फ मालिक द्वारा दी गई तकलीफों की वजह से दौड़ रहा है। उसी प्रकार अगर आपके जीवन में भी दुख या तकलीफ आए तो समझ जाइएगा भगवान आपको जिताना चाह रहा है। औरों से जलकर सुख से जीना आखिर एक सपना है, बाकी प्यार में देखा हर सुख का सपना सपना है। पाप का घड़ा एक दिन हर किसी का भर ही जाता है, रोता है फिर वो बेचारा कुछ भी नहीं कर पाता है, ठोकर बनकर इस दुनिया में रह जाता है। पाप का घड़ा जब उसका पूरा भर जाता है। सूरत आपको बाहरी सुंदरता दिखाती है, अंदर की बात तो सीरत ही दिखलाती है। हालात से डर पीछे ना हटो, ये तो मौसम की हर तरह है, कभी अच्छे तो कभी बुरे, चलो उठो और डट के लड़ो। हर बार की गलती इस बार ना दोहराना, दूसरों की उम्मीदों पर सफलता के सपने ना बनाना। हार का शौक आपकी जीत को भी हार में बदल देता है। कष्ट आएंगे तू लड़ना डट कर, होना निराश ना उनको झेल कर, हार जाएंगे तेरी हिम्मत को देखकर। पहले पैसे भुलाकर आदमी की कद्र की जाती थी, अब कद्र पैसे की कर आदमी को भुला दिया जाता है। आलस आपकी तबाही के वो तीन अक्षर हैं जिन्हें आप जल्द देखोगे। आपका हर दिन आपको ऊंचा उठाना चाहता है, पर एक आप ही हैं जो खुद गिरा हुआ ही पसंद करते हैं। हर इंसान ये चाहता है कि उसका कल एकदम अच्छा हो, पर इस चक्कर में वह अपने आज को भूल जाता है और आगे अपने कल भी खो बैठता है। एक बुरे काम की बदनामी आपके करोड़ों अच्छे काम तबाही का कारण बन जाती है। क्रोध में लिए गए फैसले क्रोध की तरह विध्वंसक और विनाशकारी होते हैं।
लालच, क्रोध और घृणा व्यक्ति को विचारहीन बना देती है। बल का घमंड करने वाले वालों, ये जान लो, बल कभी भी बुद्धि से शक्तिशाली नहीं होता है। खुद के प्रति दूसरों का नज़रिया बदलने से पहले अपने नज़रिए को तो देख लो, उसमें कितना बदलाव है। हर इंसान ये चाहता है कि उसका कल एकदम अच्छा हो, पर इस चक्कर में वह अपने आज को भूल जाता है और आगे अपने कल को भी खो बैठता है। गुरु को इज्जत ना देने वालों, जान लो समय भी एक अच्छा गुरु है जो वक्त पर आपको अच्छा सिखा जाएगा। कीचड़ के कमल से सीख लो कि गंदगी में रहते हुए भी कैसे पहचान बनाई जाती है। कोई कुत्ता कहे तो उस पर भौंके नहीं, बल्कि उसे देख मुस्कुरा देना, उसके बोल उसे खुद में खुद शर्मिंदा कर देंगे। अन्यथा आप सचमुच कुत्ता बन जाओगे। यदि कोई आपको गालियाँ देता है और आप उसे स्वीकार नहीं करते हैं, वह गालियाँ उसी के पास रह जाती हैं। आत्मसम्मान के साथ समझौता करके कुछ पाने से कहीं अच्छा है खाली हाथ रहना। माँ से ज़्यादा सच्चा प्यार कोई और नहीं कर सकता। गरीब व्यक्ति का कोई मित्र या रिश्तेदार नहीं होता। लोग सीरत नहीं सूरत देखते हैं। इज्जत इंसान की नहीं पैसों की होती है। हम जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं वही सबसे ज़्यादा दुख देता है। समय का महत्व सभी जानते हैं, लेकिन सभी इसे बर्बाद करते हैं। क्रोध में लिए गए फैसले नुकसान ही पहुंचाते हैं। शोक क्षमतावान को भी निर्बल बना देता है। 25 साल की उम्र तक हमें परवाह नहीं होता कि लोग क्या सोचेंगे। 50 साल की उम्र तक इसी डर में जीते हैं कि लोग क्या सोचेंगे। 50 साल के बाद पता चलता है कि हमारे बारे में कोई सोच ही नहीं रहा था। एक अच्छा काम करने से लोग आपकी तारीफ नहीं करेंगे, लेकिन एक बुरा काम करने के बाद एक दिन में ही आप बदनाम हो जाएँगे। आप कितने भी क्षमतावान क्यों ना हो, आप कभी भी अपनी सोच से आगे नहीं बढ़ सकते हैं। कुरीतियों को तोड़ना फायदेमंद होता है, जबकि परंपराओं को तोड़ना अंत में नुकसान पहुंचाता है। अगर आप किसी की मदद नहीं करने वाले हैं तो उसके बारे में उसके पीठ पीछे नकारात्मक बातें ना करें। खूबसूरती नज़र में छा जाती है, जबकि अच्छा व्यवहार दिल में उतर जाता है। सफलता पाने का सबसे अच्छा बहाना नहीं हो सकता कि आप उन लोगों के लिए सफलता पाएँ जो आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखते हैं।
जब भी दुखी हो जाएं तो उससे बेहतर ढंग से वापसी करें। अगर दो लोग खुद को प्रेमी बतलाते हैं और एक दूसरे की खुशियों और दुख को नहीं समझ सकते हैं तो उनका प्यार खोखला है। मेरा व्यवहार कई बार रूढ़ हो जाता है, लेकिन क्या आपने कभी रूढ़ होने का कारण जानने की कोशिश की है? भगवान हमें तभी याद आते हैं जब हम मुश्किलों में होते हैं। उम्र और हालात समय के साथ बदल जाते हैं। दूसरों से उम्मीद रखकर कोई बड़ा मुकाम हासिल नहीं किया जा सकता है। अगर कोई अकेले में आपकी कमियां बताता है तो यकीन मानिए आप बहुत ही सौभाग्यशाली हैं। अच्छाई को अपनी कमजोरी मत बनने दीजिए। माँ बाप हमें बोझ लगने लगते हैं क्योंकि हम यह भूल जाते हैं कि उन्होंने हमारे लिए कितना कष्ट सहा है। छल से पाया गया वस्तु जरूरत पूरी कर सकता है, लेकिन दिलों को सुकून नहीं पहुंचा सकता है। जैसे पेड़ पौधों की वृद्धि के लिए गर्मी, सर्दी और बरसात तीनों की ज़रूरत होती है, वैसे ही हमारे विकास के लिए सुख और दुख दोनों की ज़रूरत होती है। इस दुनिया में सबसे अधिक कोई बलवान नहीं है। धर्म किसी से नफरत करना नहीं सिखाता है। हर किसी को खुश करने की कोशिश करना असफल बना देता है। अपने राज कभी किसी को मत बताइए। नाजायज काम युद्ध और प्यार में भी नाजायज ही होते हैं। स्वावलंबन से ज़्यादा बेहतर कुछ नहीं होता है। अपनी मर्यादा में रहने वाले लोग बेकार की समस्याओं में उलझने से बच जाते हैं। माता पिता का कोई विकल्प नहीं होता। प्यार के बिना जिंदगी अपने अर्थ खो देती है। अच्छे रिश्तों का कोई विकल्प नहीं होता है। अपनी जानकारी का दायरा बढ़ाए बिना आप आत्मनिर्भर नहीं हो सकते हो। कई बार हम जीतते हैं और कई बार हम सीखते हैं। एक अर्थपूर्ण चुप्पी व्यर्थ के शब्दों से बेहतर होता है। खुद को तब भी मोटिवेट कीजिए जब आपको कोई उम्मीद ना दिखे।